नमस्कार, मैं हूं विस्मय अलंकार और अभी मैं समाहरणालय परिसर में हूं और आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे कुछ छात्र हैं। ये वही छात्र हैं जिनके लिए लगातार पिछले चार दिनों सर चार दिनों से अपनी स्टोरी कर रहा है होमगार्ड की बहाली को लेकर। और ये वैसे परीक्षार्थी हैं जिन्होंने उत्तीर्ण की परीक्षा, लेकिन इनका नाम जो सूची है और बंधिक सूची उसमें नहीं है। ऐसा क्यों है, इसी को लेकर ये लोग आज यहाँ उपायुक्त कार्यालय में आए हैं और अपनी अपनी शिकायत यहाँ दर्ज करवाने के लिए आए हैं। चूँकि वो जो एक सूची निकली उसके बाद यह भी लिखा गया था कि पंद्रह दिनों तक आप अगर किसी तरह आपको लगता है कि सूची में गड़बड़ी है तो आप पंद्रह दिनों के भीतर अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। तो आपत्ति हुई है। सबसे पहले क्या नाम हुआ आपका?
रानी कुमारी, दारू प्रखंड से।
क्या क्या दिक्कत क्या है रानी जी, क्या आखिर हुआ है सूची से, क्या आपको परेशानी है?
मेरा कहना है अगर दारू प्रखंड में महिला का कटऑफ बाईस निकाला गया है और उम्र कटऑफ 96 का निकाला गया है उन्नीस सौ छियानवे का, तो फिर 20 नंबर वाले और 21 नंबर वाले चार ऐसे महिला अभ्यर्थी हैं जिनको कि जिनका सूची में नाम है, तो वो नाम कैसे आया? और अगर 96 का डेट ऑफ बर्थ डाला गया था तो उससे पहले वाले का भी नाम क्यों कैसे आया? जैसे 98 का भी बहुत सारा है, 2000 ईस्वी का है, उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी का है, तो ये सब कैसे हुआ है?
आप ये कह रही हैं कि कट ऑफ से भी जिनका कम है ये भी है, तो यही तो खबर हम बराबर आपको दिखा रहे हैं।
कट ऑफ से कम
लेकिन अभी तक पुरुषों जो जो पुरुष छात्र हैं उनमें ये बातें आ रही थी, लेकिन अब जो महिला अभ्यर्थी हैं वह भी ये शिकायत कर रही हैं कि कट ऑफ से कम है। आप क्या कह रही हैं, आपको क्या दिक्कत?
जी सर, मेरा नाम प्रिया कुमारी है, प्रखंड सदर से हूँ। और जिस मेरा दौड़ जो था वो 28 मार्च को था, ठीक है। उसके बाद उस दिन मेरा एक्सीलेंट मारे हैं आठ मिनट में, और उसके बाद 3.6 हाई जंप, लॉन्ग जंप भी नाइन फीट की है। उसके बाद भी मार्क्स में कटौती की गई है, जिस वजह से मेरा मेधा सूची में नाम नहीं आ पाया है सर।
अच्छा, आप कह रही हैं कि आपने जो दौड़ लगाई सब कुछ ठीक किया, लेकिन आपको तो उसमें तो वीडियो रिकॉर्डिंग भी हो रहा था, तो क्या ये फिर आपने नहीं कहा कि क्यों?
सर इससे पहले हम होमगार्ड चौक में गए थे, एप्लीकेशन दिए, लेकिन कुछ भी प्रक्रिया नहीं किया गया।
अच्छा, आप पहले दे चुकी हैं। ये तो हमने वो सुना, लगातार खबर आपने देखा भी कि लगातार खबर चला रहा है इस पर, और अब एक कार्रवाई की भी बात, इससे कितना संतुष्ट हैं कि जो बातें कही जा रही हैं उपायुक्त महोदय द्वारा, वो क्या फिर से जो संवर्धित सूची जो होगी वो?
ये तो बात सही है। मैं नित्यानंद कुमार कटकमसांडी प्रखंड का हूँ। जैसे कि मेरा मेरा सूची में आया था तो उसमें दिखाया गया कि डेट ऑफ बर्थ में आप छठे हुए हैं, लेकिन मेरा से डेट ऑफ बर्थ कम भी उससे भी कम आया है और ग्रेजुएशन भी अथी किए हैं, उसके बाद भी नंबर मेरा अधिक है, फिर भी उससे कम वाला के जिसका इक्कीस है बाईस है उसका भी नंबर यहाँ पे पेपर में लिस्ट में आ गया, उसका नाम भी आ गया है।
कट ऑफ़ से कम वाले का भी आ गया है कि?
कटअप से कटअप से कम कटअप हम कटअप हम लोग के अट्ठाईस गया है और उसके यहाँ पे इक्कीस बाईस बीस इस तरह के आया है। और तीन ऐसी नंबर है ज़ीरो नंबर जो यहाँ पे मैचिंग ही नहीं कर रही है।
अच्छा, जो इस प्रखंड के नहीं है।
फॉर्म
हाँ, ये तो ये तो ये तो सारी गड़बड़ियाँ हम लोगों ने उजागर भी किया लगातार।
फॉर्म भरे थे कटकमसांडी प्रखंड से पवन कुमार हैं। जो फॉर्म भरे थे उसका नाम लिस्ट में नहीं है फिर भी उसका मेरिट लिस्ट में आ गया नाम। और कटकमसांडी प्रखंड का जो फॉर्म भरा गया था।
कहाँ पे नाम नहीं है पहले? अच्छा, जिस प्रखंड के नहीं हैं उन उ, उनका भी नाम आ गया।
हाँ।
ये तो हम लोग बराबर लगा, यही तो खुलासा हो रहा है कि जिस प्रखंड के नहीं हैं उनका उस सूची में।
इसमें कट ऑफ़ कट ऑफ़ दिया अट्ठाईस और कट ऑफ़ उम्र दिया है पंद्रह एक चौरानवे।
अच्छा, अब क्या चाहते हैं? ये तो बा, बातें निकल गई, उपायुक्त ने अभी कह दिया कि अब इस मामले को पुनः जो है फ्रेश लिस्ट निकाली जाएगी। तो क्या लगता है कि इस बार जो लिस्ट निकाला जाएगा वो सब कुछ सही होगा, ये लग रहा है?
मैं सुनील कुमार हूँ बड़का गाँव से। मैं ये चाहता हूँ कि सभी स्टूडेंट इतना मेहनत से मेहनत किए हैं और धूप में दौड़े हैं, मेहनत किए हैं, उसके बावजूद सभी का क्या हुआ है, जो अच्छा नंबर लाए उनको सिलेक्शन नहीं हुआ है ना। तो मैं चाहता हूँ कि जितने भी उपाधि उपाध्यक्ष है, अध्यक्ष है, समादेष्ट कार्यालय से चाहता हूँ कि ये दोबारा रिज़ल्ट जारी किया जाए और अच्छे अच्छे जो कैंडिडेट्स हैं जिनका <clears throat> कट ऑफ़ के अंदर है नंबर, उनको लिया जाए, ठीक ना, और सुधार किया जाए ना।
सुधार के यही चाह रहे हैं आप लोग, क्या इस बार इसको रद्द करना चाह रहे हैं, क्या चाह रहे हैं?
हाँ जो रिज़ल्ट अब निकला उसको
वही चाह रहे वही चाह रहे
रद्द दोबारा से रिज़ल्ट जारी किया जाएगा, क्योंकि अगर 22 कट ऑफ़ है तो फिर 21 वाले को क्यों लिया गया है, 20 वाले को क्यों लिया गया है, वही हम लोगों को जानना है।
ये रिज़ल्ट रद्द हो। और जिसका लिस्ट में रोल नंबर भी नहीं है सर, उसको भी लिया जा रहा है।
और प्लस में सर।
तो देखिए, तमाम तरह के आरोप हैं कि ये जो पहला लिस्ट है उसमें वो सारी चीज़ें हुई हैं जिनको पहले कहा गया था जो कट ऑफ है उससे उसके ऊपर के लड़कों को लिया जाएगा, या ये जो नियम बनाए गए थे वह उन नियमों का यहाँ पालन ही नहीं हुआ है।
नहीं हुआ।
लगातार पिछले चार दिनों से लगातार इस खबर पर बना हुआ है और आज पहला हमने अब तक तो टेक्स्ट में आप खबरें देख रही थी, ये पहला ऐसा इंटरव्यू है जब छात्र यहाँ पे जमा हुए हैं। कुछ कहना चाहेंगे लगातार डॉट इन को आप लोग? लगातार ये खबर दिखाया है, आज ये यहाँ तक पहुँचा है,
जी सर।
कुछ कहना चाहेंगे?
जी सर, लगातार न्यूज़ ने हम लोग को दुख को समझा और यहाँ तक मतलब किए हैं, उनको चैनल का सब्सक्राइब करें और धन्यवाद भी देना चाहिए, ठीक ना।
धन्यवाद देना चाहते हैं।
सर एक चीज़ और कहना चाहूँगा मैं।
चलिए, ये धन्यवाद कह रहे हैं। खैर, इसी तरह से इस पर और भी खबरें लगातार जारी रहेंगी और अभी खुलासे होते रहेंगे। विस्मय अलंकार लगातार डॉट इन के लिए।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।